देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नमस्कार, मैं मेघा हिंदुस्तानी स्वागत करती हूं आपका देशनीति पर। हरियाणा के विधानसभा चुनाव में समीकरण अब बदलने वाला है, क्योंकि एंट्री ले ली है बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट ने। तो क्या है पूरी खबर आपको बताते हैं, स्क्रीन पर नजर डालिए। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट है जिसमें लिखा है, विनेश फोगाट बजरंग पूनिया Rahul Gandhi से मिले, कांग्रेस टिकट देने पर राजी, विनेश को तीन, बजरंग को दो सीटों का ऑप्शन दिया। अब ये तीन सीटें कौन सी है, दो सीट कौन सी है आपको बताएंगे, और कैसे इन सीटों के, अगर इन सीटों पर चुनाव सचमुच बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट लड़ते हैं तो समीकरण में बदलाव किस प्रकार का होने वाला है और हरियाणा विधानसभा चुनाव कैसे खास बन जाएगा। यानी कांग्रेस में तो एंट्री अब मार चुके हैं, पहले कुछ दिनों से ये अटकलें थी कि हो सकता है कि आगे आने वाले समय में हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस उन्हें टिकट दे। इसको लेकर काफी चर्चा हो रही थी, सुर्खियां बटोर रही थी ये खबर, लेकिन अब जो है इसकी पुष्टि आधिकारिक तौर पर हो गई है कि कांग्रेस ज्वाइन कर लिया है दोनों ने। अब कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे इसका फैसला आना बाकी है, लेकिन फिलहाल जो ऑप्शन दिख रहे हैं वो तीन सीट और दो सीट दिख रहे हैं। कौन कौन सी सीट है आपको बताते हैं, स्क्रीन पर नजर डालिए। बजरंग को इन दो सीटों का ऑफर, कांग्रेस सूत्रों के मुताबिक बजरंग पूनिया को दो सीटों का ऑफर दिया गया है। बजरंग सोनीपत से चुनाव, चुनाव लड़ने के इच्छुक है, लेकिन यहां से कांग्रेस मौजूदा विधायक सुरेंद्र पवार को ही टिकट देना चाहती है। पवार अभी ईडी केस में जेल में बंद है। वे चुनाव न लड़े तो उनके बेटे या बहू को टिकट मिल सकता है। कांग्रेस उनका टिकट काटकर यह संकेत नहीं देना चाहती है कि मुसीबत के वक्त नेता का साथ छोड़ दिया। बजरंग ने झज्जर की बादली सीट से भी दिलचस्पी दिखाई है, लेकिन यहां से कांग्रेस के मौजूदा विधायक कुलदीप वत्स का टिकट काटनी पड़ेगी। वत्स एक बड़ा ब्राह्मण चेहरा है, इसलिए कांग्रेस अगर उनका टिकट काटती है तो ब्राह्मण वोट बैंक नाराज हो सकता है। बजरंग को कांग्रेस की तरफ से बहादुरगढ़ और भिवानी का ऑप्शन दिया गया है। ये दोनों जाट बाहुल्य सीट है। यानी अभी फिलहाल जो खबर निकल कर आ रही है वो झज्जर के बादली से बजरंग पूनिया चुनाव जो है वो लड़ सकते हैं, और दूसरा जो है उन्हें बहादुरगढ़ और भिवानी का भी ऑप्शन दिया गया। आप देखते हैं कि कौन सी सीटों पर वे चुनाव लड़ेंगे। वही विनेश फोगाट की अगर मैं बात करूं, कांग्रेस सूत्रों के मुताबिक विनेश फोगाट को जिन तीन सीटों का ऑप्शन मिला है उनमें पहली दो सीटें चरखी दादरी की दादरी और बाढ़ड़ा है। वे इसी जिले के बलाली गांव की रहने वाली है। विनेश अगर दादरी से हामी भरेंगी तो उनका मुकाबला चचेरी बहन दंगल गर्ल बबीता फोगाट से हो सकता है। बबीता यहां से 2019 में बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ी थी, लेकिन हार गई थी। इस बार भी वे टिकट की दावेदार है। विनेश को तीसरा ऑप्शन जिंद की जुलाना सीट का दिया गया है और ये जिंद काफी कंफर्म माना जा रहा है कि इससे जो है वो चुनाव लड़ सकती हैं। और अभी बबीता फोगाट जिन सीट से चुनाव लड़ती है, हो सकता है उनसे वहां पे भी टक्कर देखने को मिले। खैर आगे क्या होता है तो आधिकारिक सूत्र ही बताएंगे, अभी इसको लेकर कोई पुष्टि नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि हरियाणा के विधानसभा चुनाव पास में है। पहले चुनावों की तारीख जो थी उसमें अब परिवर्तन आ गया है। पहला जो है, पहले चुनावों की तारीख जो थी उसमें इसलिए परिवर्तन आ गया है क्योंकि जो बिश्नोई समाज है उनके उनका कोई त्योहार है अमावस्या से संबंधित, तो उसमें कोई जो है इंटरफेरेंस ना हो, कुछ तकलीफ ना हो, इस वजह से अब जो है तारीखों को चेंज कर दिया गया है। और अब जो डेट निकलकर, पहले जो डेट निकलकर आ रही थी वो एक को मतदान और जो रिजल्ट्स है वो चार तक आ रही थी, लेकिन अब पांच को मतदान होगा और आठ तक जो है रिजल्ट आ जाएगा। ये तारीखों में बदलाव हुआ है। दोस्तों वहीं अगर मैं विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया की बात करूं तो ये वो लोग हैं, खासतौर पर विनेश फोगाट जिसने बृजभूषण शरण सिंह जो कि एक काफी ज्यादा ताकतवर और जो है एफ्लुएंट माने जाते हैं भारतीय जनता पार्टी के, चाहे वो वेल्थ वाइज हो, पैसे वाइज हो, चाहे वो शक्ति प्रदर्शन, किसी भी तरीके से जो है काफी ज्यादा बड़े नेता बीजेपी में माने जाते हैं। और ये भी माना जाता है कि बृजभूषण शरण सिंह तो आ, मोदी जी की तारीफ में योगी जी के खिलाफ भी बोल देते हैं, उनको ये भी संकोच नहीं होता। तो उनके खिलाफ जो है महिला पहलवानों का जो आंदोलन था उसमें विनेश फोगाट एक बड़ा चेहरा थी। उस समय भी कांग्रेसियों ने और विपक्ष ने जो है उन्हें उनका सहारा बनाया, या मैं कहूँ उन्हें सहायता प्रदान की थी। लेकिन उस समय यही पहलवान लोग थे जिन्होंने कह दिया था कि राजनीति जो है वो नहीं इस पर करना चाहते हैं। और अब जो है स्थिति थोड़ी बदलती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जाहिर तौर पर जब भी आप प्रोटेस्ट करते हैं आप सरकार का ध्यान इंगित करना चाहते हैं, लेकिन सरकार ने आपका ध्यान ही नहीं दिया, सरकार ने आपकी बातों को सिरे से नकार दिया, आपके जो सवाल थे, आपके जो कंसर्न्स थे, आप जिन चीजों को लेकर मांगे उठा रही थी, आपको आपके ही अधिकार से वंचित रखा गया। तो राजनीति में आना इससे बेहतर कोई ऑप्शन मुझे फिलहाल नजर नहीं आ रहा है। और इसीलिए बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट का एंट्री जो होगा वो काफी ज्यादा दिलचस्प माना जा रहा है। इससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि बजरंग पूनिया, विनेश फोगाट, खास तौर पर अगर मैं विनेश फोगाट की बात करूं क्योंकि महिला पहलवानों के आंदोलन में बड़ा चेहरा रह चुकी है, तो जब उन्होंने रिटायरमेंट का अनाउंसमेंट किया था तो उस समय उनकी तस्वीरें दीपेंद्र हुड्डा से मिली थी। और अभी कुछ दिन पहले जो है अभी दीपेंद्र हुड्डा के साथ उनकी मुलाकात हुई, इससे पहले अभी शंभू बॉर्डर में किसानों के साथ भी उनकी मुलाकात हुई है। इससे संबंधित जो खबर है हम आपको बताते हैं। कांग्रेस ने भी विनेश को अपने पाले में लाने के लिए कई कदम उठाए हैं। जनसत्ता की खबर है, जब विनेश ने अपने रिटायरमेंट ऐलान किया तो कांग्रेस सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा उनके साथ नजर आए थे। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी मांग रखी थी कि विनेश को राज्यसभा भेजा जाए, हालांकि उम्र की वजह से यह मुमकिन नहीं था। विनेश के चाचा महावीर फोगाट और चचेरी बहन बबीता फोगाट ने कांग्रेस की इस पहल की आलोचना की थी। जाहिर तौर पर बबीता फोगाट जो है भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ चुके, हार चुके, तो उन्होंने आलोचना की थी। लेकिन कांग्रेस जो है दीपेंद्र हुड्डा काफी ज्यादा एक्टिव नजर आए, उन्होंने पहले ये बात रखी थी कि इन्हें जो है चुनाव में टिकट मिलना चाहिए। और भूतपूर्व जो रहे हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री हरियाणा के, उन्होंने तो राज्यसभा तक की पेशकश की थी, लेकिन उम्र की वजह से वो संभव नहीं हो पाया था। दूसरी खबर जनसत्ता की है कि पिछले दिन जो है शंभू किसानों के समर्थन में शंभू बॉर्डर पहुंची थी विनेश। पिछले सप्ताह फोगाट शंभू बॉर्डर पर किसानों के प्रदर्शन स्थल पर पहुंची थी और किसानों को अपना समर्थन दिया था और कहा था कि एक बेटी के तौर पर उनके साथ खड़ी है तथा भगवान से प्रार्थना करती है कि किसानों को उनके अधिकार और न्याय मिले। फोगाट ने राजनीति में प्रवेश करने की अटकलों से इनकार कर दिया था और कहा था कि वह एक एथलीट है और पूरे देश से जुड़ी है तथा उनका आगामी राज्य विधानसभा चुनावों से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अब तस्वीर जो है बदल गई है, कांग्रेस में एंट्री हो चुकी है, किन सीटों पर लड़ना है आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि होना बाकी है। लेकिन एक बात स्पष्ट है कि विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया की कांग्रेस में एंट्री से समीकरण में बदलाव आने वाला है, क्योंकि खासतौर पर महिला पहलवानों का इशू था, जाट समुदाय से आती है तो उनका वोट तो कंसोलिडेट हो ही जाएगा। साथ ही अगर मैं किसानों की बात करूं तो उनके वोट बैंक भी जो है वो कांग्रेस के पास आ जाएगी, जो पहले से भी था। अगर मैं जाट और किसानों की बात करूं तो वो कांग्रेस के प्रति उनका झुकाव पहले से था, लेकिन अब ये सीटें मिल जाएगी तो जो जीत है उसके चांसेस जो है वो ज्यादा बढ़ जाते हैं। और ऐसे में हरियाणा में देखिए आप, Rahul Gandhi आम आदमी पार्टी के साथ भी गठबंधन कर रहे हैं। हालांकि पिछले गठबंधन में उन्होंने नुकसान का ही सामना करना पड़ा था, लेकिन दूरगामी दृष्टि, जैसा कि चिराग पासवान खुद कहते हैं कि Rahul Gandhi जो है वो दूर दृष्टि के नेता है, दूरगामी सोचते हैं, तो वैसे ही अब रणनीति के तहत एक तरफ आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन है, दूसरी तरफ पहलवानों को एंट्री देना राजनीति में और टिकट देना बहुत बड़ी बात हो जाती है। और ऐसे में अब देखना दिलचस्प होगा कि लोहा गर्म है और चोट तो कर दिया है, अब इसका फायदा क्या कांग्रेस बटोर पाती है। आगे आने वाले समय में देखते हैं कि कांग्रेस को आ, सियासी एंट्री जो हुई है पहलवानों की, उससे कितना फायदा पहुंच सकता है। लेकिन अभी आपको फिलहाल बता दूं कि बहुत सारे सर्वेज हो रहे हैं जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि लोग जो है, आम जनता जो है हरियाणा की, वो नायब सिंह सैनी के कार्यकाल से खुश नहीं है। एंटी इनकम्बेंसी बड़ा मुद्दा है और उससे भी बड़ा मुद्दा जो है वो बेरोजगारी है और असंतुष्ट जनता नजर आ रही है। सर्वे में, एग्जिट पोल्स में, ओपिनियन पोल्स में नजर आ रहा है कि मुश्किलें जो है भारतीय जनता पार्टी के लिए हरियाणा में बढ़ती हुई नजर आ रही है। और अभी आ, कुछ खबर निकलकर गौ रक्षा किससे संबंधित भी आई थी कि कैसे गौ तस्कर आ, जो थे भी नहीं उनको आशंकित करके उन्हें उनकी जान ले ली गई। तो इस प्रकार की खबरें जो है वो सरकार का जो स्थिति है वो डमाडोल कर देती है। और ऐसे में इस प्रकार की आए दिन कुछ ना कुछ खबर निकलना बीजेपी के लिए खतरे से खाली नहीं है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे आने वाले समय में इससे कांग्रेस फायदा उठा पाती है या बीजेपी कोई अपना नया मास्टर स्ट्रोक रचती है। फिलहाल तो कांग्रेस के लिए रास्ता साफ दिखाई दे रहा है। आपको क्या लगता है इस पूरी खबर पर? कमेंट सेक्शन के जरिए मुझ तक पहुंचाइए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।